इस गाउं के लोगों के पास है दो देशों की नागरिकता खाना म्यामार में और आराम भारत में करते हैं इस गाउं से जुडी रोचक बात यह है कि अंतराश्ट्रिय सीमा रेखा गाउं के मुख्या के घर से निकलती है उनका आधा घर भारत में है और आधा म्या मार में यह गाओ नागालेंट के मौन जिले में है लेकिन यहीं से अंतराश्च्य सीमा भी गुज़ती है जो दुनिया की तमाम सर्थादों के लिए अमन्धी मिसाल हो सकता है अंतराश्च्य सीमा भासे इस गाओं का नाम लोगवा है और यह भारत के नागालेंट प्रांट में स्थित है इस गाओं पर कुद्रग भी बहुत महड़ाई है अंतराश्च्य सीमा मुख्या के घर से गुज़ती है इस जिन जाती के राजा का नाम मांगने को वांग है और इसके अधीन लोगवा समेट कुल कुछहतर गाओं आते हैं इस गाओं से जुड़ी रोचक साथ यह है कि अंतराश्च्य सीमा भीखा गाओं के मुख्या के घर से निकलती है उनका आधा घर भारत में राधा म्यामार में इस परिवार के लोगों का खाना म्यामार में पकता है और वे आराम भारत में करते हैं ऐसा कई घरों के साथ है यह खुबी इस गाओं को दूसरों से अलग बनाती है इन लोगों के पास दोनों ही देशों के नागरिकता है लॉंडवा गाओं के लोगों के पास दोनों ही देशों के नागरिकता है यानि वे भारत के नागरिक भी हैं और नियाम मार के भी गाओं के मुख्या का एस बीटा तोम्ना मार की सेना में भी है यहां देश के नाम पर तक्रब तथा तनावे को नहीं दिखाई देता उनका यह गाउआ दिवासियों एवं उनकी ताचीन परंपराओं से जुड़ा है यहां की मान्यता के अनुसार मुखिया एक से ज्यादा शाबी करते हैं यहां तक की उनकी की संख्या साथ भी रही है बहुत पहले यहां कबीलों में आपसी यूद बहुदे थे तब एक कबीला दूसरे कबीले के लोगों की गर्धने काटकर उसे विज़े थे प्रतीक के रूप में सहेच करकता था अब यह परंपरा बंद हो चुकी है लेकिन आज भी खोटरियों के धेरे परंपराओं की यादे ताजा कर देते हैं